अज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आपके फोन में Google Play Store बार बार ओपन हो रहा है तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें तो इसके लिए आप अपने फोन की Settings ओपन करिए Settings ओपन करने के बाद नीचे स्क्रोल करिए नीचे आकर Apps आएगा इस पे किलिक करिए उसके बाद उपर Manage Apps आएगा इस पे किलिक करिए और ये Manage Apps आपके फोन में App Manager या फिर App Management नाम से हो सकता है तो इसे ओपन करने के बाद आपके फोन के सारे App यहाँ पर आ रहे हैं उसके बाद आप नीचे आईए नीचे आकर यहाँ पे Google Play Store आएगा इस पर आप किलिक करिए किलिक करने के बाद ये वाला पेज आपके सामने आएगा या फिर आप Play Store के आईकन पे Long Press करिए इसके आईकन पे 2-3 सेकंड किलिक करके रखिए उसके बाद आप Info आएगा इस पर किलिक करिए और आप यहाँ पे आ सकते हैं अब यहाँ पे आने के बाद नीचे Force Stop आएगा इस पर किलिक करिए उसके बाद ओके पे किलिक करिए उपर Storage पे किलिक करिए नीचे Clear Data पे किलिक करिए Clear All Data पे किलिक करिए यहाँ पे ओके पे किलिक करिए अब यहाँ पे Data किलियर करने के बाद Back आईए बैक आने के बाद यहाँ पे उपर Clean Dot पे किलिक करिए उसके बाद Show All Apps आएगा इस पे किलि करने के बाद ये जो सर्च बाहर आएगा इस पे किलिक करिए उसके बाद टाइप करिए गुवल प्ले उसके बाद आएगा गुवल प्ले सर्विसेज इस पे किलिक करिए उसके बाद आपके सर्च में यहाँ पे आएगा गुवल प्ले सर्विसेज इस पे किलिक करिए नीचे Force Stop आएगा इस पे किलिक करिए और OK करिए Force Stop करने के बाद उपर Storage पे किलिक करिए नीचे Clear Data पे किलिक करिए Manage Space आएगा इस पे किलिक करिए उसके बाद आएगा Clear All Data इस पे किलिक करिए उसके बाद OK पे किलिक करिए और ये करने के बाद अपने फोन को एक बार बंद करके चालू करिए उसके बाद आपके फोन में अब Google Play Store बार बार ओपन नहीं होगा तो इस तरीके से आप अपनी प्राबलम ठीक करें वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें